हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम सर्कल्स के बारे में पढ़ेंगे। बेटा बहुत छोटी क्लासेस से हम इसको बनाना और इसको समझना शुरू कर देते हैं, लेकिन अब हम इसके कुछ स्पेशल चीज़ों को नोट करेंगे। देखिए थोड़ा सा बेसिक रिवाइज कर लेते हैं। ये आपके सामने एक circle की शेप है, है ना? आपको पता है ये एक टू डायमेंशनल शेप है जिसका एक सेंटर होता है और कंपास की हेल्प से हम इसे परफेक्टली ड्रॉ कर पाते हैं। सेंटर से इसकी परिधि तक की कोई भी दूरी इसकी त्रिज्या कहलाती है और अगर सेंटर से गुजरती हुई एक बड़ी सीधी ऐसे लाइन पॉइंट से पॉइंट मिलाया जाए तो उसका व्यास होता है और किसी भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा इसकी जीवा होती है, है ना? और व्यास इसकी त्रिज्या का डबल होता है। ये सब बातें हम सबको पहले से ही पता है। देखिए कुछ डेफिनेशंस हैं। वृत्त उन सभी बिंदुओं का समूह जो तल से एक स्थित बिंदु जो कि सेंटर है से एक स्थित दूरी पर स्थित हो। ये सारी दूरियां अगर सेंटर से हम इसको मेजर करेंगे तो बिल्कुल फिक्स डिस्टेंस होता है बेटा। यहाँ से यहाँ तक जितनी दूरी है उतनी ही दूरी यहाँ से यहाँ तक होगी, उतनी यहाँ से यहाँ तक होगी, है ना? फिक्स दूरी है, ये नहीं कि कभी कहीं कम या ज़्यादा हो। ऐसे आकृति वृत्त कहलाती है। सेंटर फिक्स पॉइंट सेंटर होता है। रेडियस फिक्स डिस्टेंस जो है दैट इज रेडियस। जीवा किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जीवा होती है। डायमीटर जो कि सबसे बड़ी जीवा होती है वृत्त का व्यास कहलाती है। उसके बाद सरकमफ्रेंस क्या होता है बेटा? सरकमफ्रेंस वृत्त का जो हम आउटर बॉडी की कवर करते हैं उसको हम सरकमफ्रेंस या परिधि कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर. वृत्त का क्षेत्रफल area of a circle that is pi r square. इसमें कितनी कैपेसिटी हम निकाल सकते हैं उसके लिए हम वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, अगर इसकी आउटर बॉडी की ये जो है बेटा, इसका हम एक छोटा भाग इसको अलग से कंसीडर करें, जैसे P और Q में पास दो पॉइंट्स हैं, आप देख रहे हो इसने इसको दो हिस्सों में बांट दिया, एक ये और एक ये। तो जो छोटा हिस्सा है उसको हम लघु चाप कहते हैं और बड़े वाले को दीर्घ चाप, minor arc and major arc.
इसके बाद आप यहाँ देखिए, ये वृत्त की दो त्रिज्याएं हैं, सेंटर से जा रही है ना यहाँ तक, तो ये क्या कहलाएगी इसकी त्रिज्या। ऐसे ये भी इसकी क्या है, त्रिज्या। तो त्रिज्या और चाप के बीच में जो इसका ये पोर्शन है, जो आपको येलो से यहाँ दिखा रखा है, ये एक चाप है, जैसे यहाँ पे ये एक लघु चाप है और ये दोनों त्रिज्याएं हैं। तो ये क्या कहलाएगा बेटा, लघु त्रिज्या खंड, जो कि दो त्रिज्याओं के और चाप से घिरा हुआ है, between an arc and two radii, दो त्रिज्याओं और एक चाप से, तो वो लघु त्रिज्या खंड है, क्योंकि ये छोटी चाप है, लघु मतलब छोटा। और ये जो चाप है ये दीर्घ चाप है, बड़ी चाप है, है ना, तो इससे जो त्रिज्या खंड बनेगा वो भी दीर्घ त्रिज्या खंड या मेजर सेक्टर कहलाएगा। इसी तरीके से देखिए, ये हमारे पास एक जीवा है, कॉर्ड है वृत्त की, तो इसने भी वृत्त को दो हिस्सों में बांट दिया, एक आपको छोटा दिखाई दे रहा है, एक बड़ा। तो जो बड़ा वृत्तखंड है उसको हम दीर्घ वृत्तखंड मेजर सेगमेंट कहते हैं और छोटे को माइनर सेगमेंट लघु वृत्तखंड। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। अब हम एक इंपॉर्टेंट थ्योरम करेंगे, वृत्त की बराबर जीवाएं वृत्त के केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं। इसका क्या मतलब है कि मेरे पास एक वृत्त है जिसमें हमें दो जीवाएं दे रखी हैं। जीवा मत, आपको दिख ही रहा है यहाँ पे, ये है जीवा C D and A B, और साथ में ये कैसी हैं आपस में, बराबर हैं। तो हमें बताना है कि ये केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं बेटा। तो केंद्र इसका ये है, तो हमने इसको केंद्र पर कोण बनाने के लिए आप देख रहे हैं यहाँ पे एक कोण की शेप बना के रेखाएं खींची हैं इस तरीके से। तो कोण कौन सा बन गया, देखिए यहाँ ये कोण बन रहा है और यहाँ ये कोण। तो मुझे क्या प्रूव करना है कि ये कोण इस कोण के बराबर है, तो इसको हमने नंबर दे दिया वन एंड टू। तो गिवन में आप लिखेंगे एक circle जिसका केंद्र ओ है और जीवा ए बी बराबर जीवा सी डी। प्रूफ क्या करना है हमें कि कोण A O B, A O B is equal to कोण C O D. That means हमें प्रूफ करना है, इसको हमने नंबर दे दिया ना कि कोण एक बराबर कोण दो, ये हमें प्रूफ करना है। अब प्रूफ कैसे करेंगे बेटा, आपको यहाँ देखिए ये दो ट्रायंगल्स दिख रहे हैं, तो इनके ट्रायंगल्स को ही हम कंसीडर करेंगे ए ओ बी, और आप आपको समझ आ गया होगा कि हम क्या करने जा रहे हैं, इन दोनों ट्रायंगल्स को सर्वांगसम प्रूफ करेंगे।
में। तो सर्वांगसम के लिए वही तीन चीजें आप देख रहे हैं, इसकी ये त्रिज्या और इसकी ये त्रिज्या दोनों बराबर हैं, ऐसी इसकी ये त्रिज्या और ये त्रिज्या आपस में बराबर है, और साथ में एक तीसरी जो जीवा है वो इसने ऑलरेडी हमें बराबर दे रखी है बेटा। तो आप मेंटली समझ गए होंगे कि मेरे पास तीनों चीजें हैं, तीनों भुजाएँ वो ऑलरेडी इक्वल हो चुकी हैं और त्रिभुज आराम से सर्वांगसम हो जाएँगे, है ना। तो लिख लेते हैं इसे, O O A is equal to O B. Second point, reason क्या है इसकी, रेडियस है। O B is equal to O C, ये भी रेडियस है। एंड थर्ड पॉइंट क्या लिखेंगे, A B is equal to C D, क्योंकि ये हमें गिवन है। देयरफॉर ट्रायंगल ए ओ बी सर्वांगसम है congruent to triangle C O D. कौन सा हमने रूल लगाया है, एस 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 रूल, है ना। And therefore angle A O B C P C T से एंगल सी ओ डी के इक्वल होगा। नंबर्स डालने की हमारे को कोई नीड ही नहीं थी यहाँ पे, otherwise angle one is equal to angle two, reason C P C T. ठीक है, तो बहुत ही आसान सी थ्योरम है बेटा। आपको पता है कि आराम से हम त्रिभुजों को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके अपने रिजल्ट तक पहुँच जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, थ्योरम में हमें करनी है, समझनी है सिर्फ, प्रूफ हमें नहीं करना है इसका, अदरवाइज आप इजीली इसको प्रूफ कर सकते हैं। एक वृत्त के केंद्र से, समझना है बेटा, वृत्त के केंद्र से, केंद्र से जीवा पर, ये एक जीवा है, इस पर डाला गया लंब। अब इसने जीवा पर लंब डाला है, आप देख रहे हैं सेंटर से यहाँ पे एक रेखा हमें दिख रही है जो कि लंब है, इसलिए हमने 90 का साइन बना दिया है यहाँ पे ना। तो हमें प्रूव करना है कि ये जीवा को समद्विभाजित करता है, इसका मतलब जीवा को दो बराबर हिस्सों में बाइसेक्ट कर दिया इसने, है ना बेटा। तो इसका that means A M is equal to M B. तो हमारे पास क्या रिजल्ट है कि अगर ये रेखा लंब है जीवा पर तो आप एकदम समझ जाएँगे कि ये दोनों हिस्से बराबर हैं बेटा। अगर सेंटर से आपको इस रेखा पर, जीवा पर लंब दिख रहा है कहीं पर, तो आप फौरन समझ जाएँगे कि ये जीवा दो बराबर हिस्सों में बट रही है। मान लीजिए पूरी रेखा अगर 10 सेंटीमीटर दे रखी है तो ये जो ए एम पार्ट है और एम बी पार्ट है ये दोनों 5-5 सेंटीमीटर्स के होंगे बेटा। ठीक है, तो रिजल्ट इज कि if O M is perpendicular to A B then A M is equal to M B. इसका कन्वर्स भी ट्रू है इसका क्या मतलब है कि अगर ये दोनों हिस्से बराबर दे रखे हैं आपको, एक आपके पास ऐसी कॉर्ड है जो कि सेंटर से भी लाइन जा रही है इस तरीके से कि ये दोनों हिस्से बराबर हो गए, ए एम बराबर एम बी, तो आप समझ जाएँगे कि इसका मतलब ये जो ओ एम है ये इस जीवा पर लंब है। ठीक है, अगर जीवा पर लंब है तो ये दोनों हिस्से होंगे बराबर, और अगर दोनों हिस्से बराबर दे रखे हैं तो आप समझ जाएँगे कि इसका मतलब ये परपेंडिकुलर है। नेक्स्ट देखिए, ये हमारे वर्कशीट 57 में क्वेश्चन नंबर 2 है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें हमें क्या दे रखा है बेटा कि दो सकेंद्रीय कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं, इसका मतलब है दोनों का सेंटर एक ही है और केंद्र का नाम क्या है, ओ। हमें प्रूफ करना है कि एक जीवा इसने इस तरीके से बनाई है कि दोनों सर्कल्स में से निकल रही है। आपको दिख ही रहा है इसमें सर्कल्स में से एक ए बी इस तरीके से जीवा ड्रॉ की गई है कि दोनों सर्कल्स में से गुजर रही है। तो हमें प्रूव करना है कि this part A M part is equal to N B, B N, A M is equal to B N. तो आप देखिए हमने इसमें कंस्ट्रक्शन करी, ओ पी इस जीवा पर लंब डाला हमने, ठीक है, ओ पी लंब ए बी। अब जब लंब हम डाल रहे हैं तो आप समझ जाएँगे, आप देखिए पहले छोटा circle कंसीडर कीजिए, क्योंकि ये लंब है इसका मतलब एम पी बराबर पी एन है ना बेटा, इसको हमने यहाँ लिख लिया ओ पी लंब एम एन, इसलिए एम पी बराबर पी एन, जो अभी हमने थ्योरम करी थी सेकंड। अब इसी तरीके से बड़े वाले circle में देखिए, ओ पी लंब है इस जीवा पर ए बी पर, तो इसलिए ए पी जो भाग है वो बी पी के बराबर होगा, A P is equal to B P, क्योंकि लंब परपेंडिकुलर इसको बाइसेक्ट करता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब मेरे पास आ गया कि A P is equal to B P and M P is equal to P N. अब मैं क्या करूंगी, बड़ी लाइन में से छोटे को माइनस कर दूंगी। देखिए ए पी में से एम पी को माइनस कर देंगे बेटा, ए पी तक हम आ चुके हैं ना, इसमें से एम पी को आप माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा आपके पास, ए एम। ऐसी सेम here B P में से पी एन को माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, बी एन। देखिए फ्रॉम 1 एंड 2 हमने इनको नंबर्स दे दिए, माइनस किया, A P minus M P is equal to B P minus P N, so that becomes M P is equal to P N. और यही प्रूफ करना था हमें, हमें प्रूफ करना था A M, A M is equal to A M is equal to B N. हमारा रिजल्ट यहाँ प्रूव हो जाता है। देखिए बड़े हिस्से में से हमने छोटा हिस्से को माइनस कर दिया, A P minus M P, तो इधर से बच गया ए एम, और बी पी, बी पी में से पी एन को माइनस करा तो हमारे पास बच गया बी एन। ठीक है बेटा, अब आप एक थ्योरम और कंसिडर करेंगे। एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। अगर जीवाएं बराबर दे रखी हैं, इसका मतलब अगर सेंटर से इनका डिस्टेंस निकाला जाए तो वो भी इक्वल होगा। That means इसका डिस्टेंस ओ एम है और इधर इसका डिस्टेंस ओ एन है। तो अगर हमारे पास ए बी पूरी जीवा इस जीवा के बराबर है, chord A B is equal to chord C D, तो जो इसका सेंटर से डिस्टेंस है O M is will be equal to O N. ठीक है, तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। इसका कन्वर्स भी ट्रू है कि अगर डिस्टेंस इक्वल दे रखा है तो आप समझ जाएंगे कि इसका मतलब जीवाएं भी आपस में बराबर हैं बेटा। ठीक है, तो बहुत ही ध्यान से आपको इन रिजल्ट्स को समझना है और याद करना है, जिससे कि हम इन्हें अपने क्वेश्चंस में और अपनी प्रॉब्लम्स में यूज कर सकें। देखिए एक क्वेश्चन करते हैं। O M is perpendicular to A B, दिख रहा है आपको यहाँ पे 90 का साइन भी लगा हुआ है, और ओ एम हमें दे रखा है 3 सेंटीमीटर और ए बी पूरी लाइन जो है 8 सेंटीमीटर है बेटा, और हमें ओ बी निकालना है, ओ बी। चलिए इसे करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसको ओ बी को मिला दिया है। ठीक है, ओ बी मुझे फाइंड आउट करनी है। अब आप देखिए कि अगर ए बी 8 सेंटीमीटर है बेटा, तो इस और ये इसके ऊपर लंब था, ये लंब है ना इधर, और ये पूरी लाइन 8 है, तो अभी हमने सीखा था कि अगर लंब होगा, परपेंडिकुलर होगा, तो ये बाइसेक्ट हो जाएगी। इसका मतलब ए एम भी 4 है और बी एम भी 4 है। That means B M is equal to 4 C M. Reason क्या है? क्योंकि ओ एम परपेंडिकुलर दे रखा है ए बी पर और परपेंडिकुलर इसको बाइसेक्ट करता है। आप चाहें तो पूरा भी लिख सकते हैं। अब देखिए बेटा, अब हम सिर्फ कंसिडर करेंगे triangle O M B, O M B. तो ये किस तरीके का ट्रायंगल है? ये एक राइट एंगल ट्रायंगल, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये राइट एंगल बन रहा है, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें कि दो साइड्स मुझे पता चल गई, एक 3 और एक ये 4 है ना। और तीसरी साइड कैसे निकालते हैं, क्या यूज करेंगे अब इसका हम आपको समझ आ रहा है? मेरे ख्याल में आपको पता चल गया है कि अब हम इसमें पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे, है ना। सो क्या होता है वो? Hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. तो ये कितना है, ये हमें निकालना है, और परपेंडिकुलर इसका थ्री स्क्वायर हो गया, प्लस बेस हम निकाल चुके हैं four square, so that is equal to, इसका नाम लिख देते हैं ओ बी, ओ बी है ना। So it is nine plus sixteen equal to twenty five. तो ओ बी कितना आ गया, अंडर रूट कर देंगे उधर जाके, so that is equal to five C M. तो आपने देखा कि हम कहाँ से circle से हमने शुरू किया था और circle में ही हमें ट्रायंगल मिल गया, राइट एंगल ट्रायंगल, और उसमें हमें पाइथागोरस भी लगानी पड़ी बेटा। तो आप देखते हैं कि maths में एक कंसेप्ट के साथ हम दूसरे कंसेप्ट का भी हमें कितनी कितनी बार यूज़ करना पड़ता है। इसलिए बेटा हर चीज़ को आपको ध्यान से समझना है और उनको इस तरीके से याद करना है कि कभी भी ज़रूरत पड़े तो आप फ़ौरन आपको क्लिक हो जाए कि हाँ नहीं, इस वक्त मुझे ये चीज़ अप्लाई करनी है, है ना। तो यहाँ हम लिख भी देंगे कि यह हमने क्या यूज़ किया है, कौन सा रूल, पाइथागोरस। ठीक है, देखिए बेटा अब हम आज का लेसन यहीं फिनिश करते हैं, आपको सब समझना है। और ये देखिए हमारे सामने एक कोट लिखा हुआ है, ten years from now make sure you can say that you chose your life, you didn't settle for it. क्या मतलब है बेटा इसका कि आप आज से दस साल बाद सोचिए कि आपने अपनी लाइफ को किस तरीके से सेटल डाउन किया है, है ना। कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया और कोई भी इस तरीके से उसमें चीज़ नहीं छोड़ी है कि कल को आपको अफसोस हो कि मैंने ये टाइम वेस्ट कर दिया था, है ना। आपने अपनी लाइफ आज बनानी है and you have to work for it. बेटा स्टे सेफ, स्टे blessed. आपको पता ही है कि किस तरीके का टाइम चल रहा है आजकल, तो बेटा आपको अपना बहुत ध्यान रखना है। All the best.